हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करती हूँ आपके अपने चैनल किरण's किचन में। और फ्रेंड्स, आज जो बनाएंगे वो है chicken 65 की रेसिपी। तो आप इसे कैसे घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं, क्रिस्पी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। और इसका जो चटपटा वाला स्वाद है ना, इसको देखते ही सबके मुंह में पानी ज़रूर आता है। तो इस रेसिपी को बनाएंगे फ्रेंड्स तो बहुत आसान तरीक़ों से बनाएंगे, हेल्दी वे में बनाएंगे, कोई आर्टिफिशियल कलर यूज़ नहीं करेंगे। और अगर फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Kiran's किचन को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल को ज़रूर प्रेस करेंगे, जिससे कि आगे जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ ना, रेसिपी की वीडियो डालूँ, तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए। साथ ही वीडियो अच्छी लगेगी, रेसिपी अच्छी लगेगी तो अपने फैमिली फ्रेंड्स का शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो chicken 65 बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा किलो बोनलेस चिकन के पीसेस लिए हैं, उन्हें क्यूब्स में कटवा लिया है छोटा-छोटा और उन्हें धोकर साफ़ कर लिया है। तो सबसे पहले इसमें मैंने डाल दिया नमक, साथ ही यहाँ मीडियम साइज के चम्मच से मैंने एक चम्मच धनिया का पाउडर लिया है, वो डाल दिया, एक चम्मच जीरा पाउडर, साथ ही यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, वो तो आप अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे कितना तीखा खाते हैं। और यहाँ दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही इसमें दो तीन लाल मिर्ची थी वो भी साथ में ग्राइंड किया हुआ है, वो डाल दिया। और यहाँ पर मैंने चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया। अब इसमें डालेंगे soya sauce, dark soya sauce जो आती है वो मैंने यहाँ पर दो चम्मच डार्क सोया सॉस डाल दिया। और साथ ही मैंने सेम चम्मच से एक चम्मच वाइट विनेगर डाल दिया, जो विनेगर आती है ना वो मैंने इसमें एक चम्मच डाल दिया। अब यहाँ पर मैंने एक अंडे को इस तरह से फेंट लिया है, उसे फोड़ कर मैंने एक कटोरे में रख लिया और उसे इस तरह से फेंट लिया है और इसे भी अच्छे से फेंट कर इसमें मिक्स कर देंगे। इन सबों को पहले अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और लैपटॉप अपने।
अब यहाँ पर मैंने चार चम्मच कॉर्नफ्लावर पाउडर लिया हुआ है, वो इसमें डाल देते हैं।
और साथ ही यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच मैदा डाल रही हूँ। आप इसके जगह पर चावल का आटा भी डाल सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने मैदा डाला। अब इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे कि हर पीसेस जो है वो इससे कोट हो जाए। तो यहाँ पर यह मिक्स हो गया। अब इसे 15 से 20 मिनट के लिए ढककर यूँ ही छोड़ देंगे। 15-20 मिनट बाद मैंने एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल को गर्म कर लिया है। बहुत ज़्यादा ओवर हीट नहीं किया है और इनमें उन पीसेस को डालकर फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैं पीसेस डाल रही हूँ और इन्हें बीच बीच में चलाते हुए बहुत, इसे बहुत तेज़ आंच नहीं करेंगे या हीट जो है वो बहुत तेज़ नहीं करेंगे, मीडियम पर ही इसे चलाते हुए बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे कि जब तक कि ये पक ना जाए और साथ ही थोड़े क्रिस्पी ना हो जाए। अगर आप हाई हीट पे इसे फ्राई करेंगे तो ऊपर से तो ये जल जाए, पक जाएगा, बट अंदर बिल्कुल नहीं पकेगा, तो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। इसे मीडियम हीट पर ही चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से देखिए मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और जितने बाकी भी जो पीसेस हैं वो उन्हें भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर चिकन जितनी भी थी मैंने फ्राई कर लिया, बट थोड़ी देर भी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसे क्रिस्पी बिल्कुल बनाने के लिए इसे डबल फ्राई करेंगे। तो फिर से रिफाइंड ऑयल को मैंने थोड़ा गर्म किया, थोड़ा ज़्यादा गर्म किया और इसे ज़्यादा हमें करना नहीं है। तो मैंने सारे चिकन के पीसेस को एक बार डाला और इसे दो मिनट के लिए बस ऑयल में फ्राई कर लिया। अब ये चिकन जो है ना वो बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं, बहुत ही करारे हो गए हैं। तो बस फाइनल टच हमें देना है, वो है इसका छौंक लगाना या तड़का लगाना। तो यहाँ पर मैंने एक पैन को फिर से गर्म किया और उसमें चार बड़े चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल डाला। ये रिफाइंड ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो यहाँ मैंने पाँच से छः लहसुन की कलियों को काट कर रखा हुआ है छोटे छोटे टुकड़ों में, तो वो इसमें डाल देंगे। देखिए तो ये लहसुन जैसे ही अच्छे से चटक जाए तो यहाँ पर मैंने कड़ी का पत्ता लिया था वो भी डाल दिया। ध्यान रखेंगे जैसे ही आप कड़ी पत्ता डालेंगे ये तेल बहुत ही छिटकेगा, इसलिए ध्यान से, जिससे कि जले नहीं, इस तरह से ध्यान से इसे फ्राई कर लेते हैं।
अब यहाँ पर दो चम्मच मैंने टोमेटो सॉस लिया है, उसे भी डाल दिया। साथ ही एक चम्मच चिली सॉस लिया है, उसे भी इसमें डाल दिया। और यहाँ चार मैंने हरी मिर्चों को इस तरह से कट कर कर रख लिया था, वो भी इसमें डाल देंगे और इसे हल्का सा चलाएँगे। अब इसमें मैंने चुटकी भर नमक डाला, बहुत नमक नहीं डालना है, बस जो हमने टोमेटो सॉस डाला है ना उसको बैलेंस करने के लिए मैंने चुटकी भर नमक डाल दिया, क्योंकि चिकन में ऑलरेडी नमक डाला हुआ है स्वाद के अनुसार। तो जितने भी फ्राइड चिकन है वो इस तड़के में मिला देंगे, इस पैन में डाल दिया और इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे, जिससे कि जो सॉस है ना टोमेटो चिली और तड़के बिल्कुल एकदम इसका फ्लेवर इसमें आ जाए। तो इस तरह से इसे भून लेंगे और ये बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है फ्रेंड्स। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही करारे, बहुत ही टेस्टी सी chicken 65 की रेसिपी, बहुत ही आसान तरीक़ों से, कोई आर्टिफिशियल कलर्स मैंने इसमें यूज़ नहीं किया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को, जिससे कि आगे जब भी मैं कोई रेसिपी बनाकर अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए। फिर मिलती हूं दोस्तों एक नई और बेहद ही अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।